दोस्तों, इस तरीके से Learning Earning के कॉन्सेप्ट पे आगे बढ़ना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं आप हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। और बड़ी अपडेट आ रही है यहाँ पे टॉप स्टोरी और डेटा आने के बाद देखिएगा यूएस मार्केट में ये इतनी रिकवरी आई है, यानी कि अब ये सस्टेनेबल है नहीं सस्टेन होती है डजेंट मैटर, लेकिन इतनी रिकवरी आई है। अभी मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले मैं बात करूंगा Israel peace talk. Israel peace talk की पहली बार बात आई है, ये आपके पास है सोर्स, टॉप स्टोरी में जाके देखिएगा। तो यहाँ पे मैक्रॉन ने पहल करी है और कहा है कि यहाँ पे फिर से अगर पूरा विश्व शांति चाहता है तो Israel Palestine पीस प्रोसेस फिर से स्टार्ट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Israel पैलेस्टीन देखिएगा जो पीस प्रोसेस है वो फिर से स्टार्ट होना चाहिए। अब आप देखिएगा सबसे बड़ी बात ये क्यों मानी जा रही है, क्योंकि मैक्रॉन फ्रांस के देखिएगा आपको पता है हेड है और ये एक वेस्टर्न कंट्री है जिसने पहल करी है। और अगर आप देखेंगे जिससे पहल कर रहे हैं वो बहुत बड़ा रोल पहले से भी निभाते हैं, चाहे Israel के लिए हो, चाहे पैलेस्टीन के लिए हो, चाहे किसी भी चीज़ के लिए हो। तो यहाँ पे पहली बार ये अपडेट आपको देखने को मिल रही है कि यहाँ पे पीस टॉक की किसी ने बात करी हो, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है जब ये मैक्रॉन जैसे देखिएगा इतने बड़े देखिएगा हेड ऑफ द फ्रांस ये ऐसी बात कहते हैं। तो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने इजिप्ट से बात करी है और कहा है कि यहाँ पे return to the peace process start किया जाए अगर आप चाहते हो कि चीज़ें फिर से बेटर हों। क्योंकि 7 अक्टूबर से लगातार ये जो वॉर स्टार्ट हुआ है ये किसी के भी फेवर में नहीं जाएगा, ये आप सभी जानते हो, और इससे केवल इन्फ्लेशन और तबाही बढ़ेगी। और आपको पता है कि ऐसे में ग्लोबल इकॉनमी बुरी तरीके से इम्पैक्ट होगी। और अगर आप देखेंगे इसीलिए जो आसपास के पड़ोसी देश हैं वही पैलेस्टीन को समझा सकते हैं, जो कि जॉर्डन, इजिप्ट, देखिएगा सीरिया, ये ऐसी कंट्री हैं जो समझा सकती हैं देखिएगा पैलेस्टीन को कि वो पीस प्रोसेस स्टार्ट करें ताकि Israel उन पे वॉर करना बंद कर दे।
और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इजिप्ट और जॉर्डन ने पहले के युद्धों में भी देखिएगा ये क्या करा है इन्होंने इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मीडिएटर का रोल निभा के वॉर्स को कम किया है। तो ये वन ऑफ द बहुत ही की ट्रिगर होगा मार्केट के लिए। और मैं आप सभी से बताना चाहता हूं कि इस समय ब्लू चिप स्टॉक में एसआईपी करना शुरू करिए, ऐसे मौके बार बार नहीं आएंगे। ब्लू चिप स्टॉक में एसआईपी करना शुरू करिए। अगर आप लिटरली में कहीं से भी सोच रहे हैं कि आपको लॉन्ग टर्म में सिक्स या सिक्स मंथ या वन ईयर टू ईयर में पैसा बनता हुआ देखने को मिले, तो ये सबसे बेस्ट टाइम है एसआईपी करने का। तो आप देख सकते हो क्रूड ऑयल, ब्रेंट ऑयल आप चेकआउट करेंगे तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं पूरी तरीके से क्रूड ऑयल और ब्रेंट ऑयल में कि यहाँ पे काफ़ी अच्छी गिरावट भी देखने को मिली है जब से ये अपडेट आई है। 83 डॉलर पे क्रूड ऑयल पहुंच चुका है। This is one of the sign. अब ये नहीं देखते हैं कि यहाँ पे अभी Israel कितना कंटिन्यू करता है, कितना जाता है, डजेंट मैटर। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पे यही होगी कि अगर ये ऐसी चीज़ होती है जो कि देखिएगा काफ़ी इंपैक्टफुल है, आप देख सकते हो कि इसके आने के बाद और कई तरीके का डेटा यूएस मार्केट में जो लगातार सुबह से गिर रहा था, देखिएगा लगातार ये देखिएगा साइन आया है रिकवरी का, शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिल रही है। तो कल के लिए निफ्टी बैंक के लिए जो सपोर्ट है सीधा बयालीस हजार का स्टॉप लॉस आपको लगे रहेगा। पहला टारगेट 42440 और ये टूटता है तो 42660 की आपको देखिएगा चाल निफ्टी बैंक में देखने को मिल सकती है। निफ्टी 50 की बात करेंगे तो निफ्टी 50 में अगर आप बात करेंगे तो निफ्टी 50 में तो काफी अच्छा मोमेंटम हो सकता है अगर ये लेवल होल्ड हो जाता है तो। अगर ये लेवल 18770 का लेवल क्या होता है, होल्ड हो जाता है, 18770 का लेवल होल्ड हो जाता है तो ऊपर के लिए देखिएगा 18940 पहला रेजिस्टेंस रहेगा और फिर 19000 आपका दूसरा रेजिस्टेंस रहेगा, सॉरी 19000 आपका दूसरा रेजिस्टेंस रहेगा निफ्टी 50 के लिए। तो एक हल्का सा बाउंस बैक कल आपको देखने को मिल सकता है और बाकी तो डेटा ड्रिवन मार्केट है, ये आप जानते ही हो। तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.